स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो। इससे नेक्स्ट लेक्चर आपके पास सबसे पहले जाएगा और शेयर करके अपने फ्रेंड्स को भी हेल्प कीजिए। चलिए फिर अभी इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। Welcome to the next lecture. आज के इस लेक्चर में हम लोग अगले असाइनमेंट्स की तरफ बढ़ेंगे और आज के इस असाइनमेंट में हम एक्सरसाइज 19, एक्सरसाइज 22 और ये 25 एंड 26 मिनिमम चार तो हम करने वाले हैं। बिल्कुल आसान है, तो जरा गौर से देखिएगा, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको जरूर मिलेंगे। ठीक है, क्या होता है, ड्राइंग को स्किप करना मुझे अच्छा नहीं लगता है, छोटा हो बड़ा हो एक बार बनाते चलिए। और मैं ये काम आप लोगों को भी बोलूंगा कि आप लोग भी ड्राइंग को स्किप मत कीजिए। जितना आप ज़्यादा ड्राइंग करेंगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। I always recommend to work with all the small and big drawings. Okay, तो ये हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलते हैं अपने AutoCAD में। AutoCAD को हमने स्टार्ट कर लिया है और यहाँ पे जाने के बाद आपको लेना है a cad I S O dot D W T. आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जरा देखिए हमारे पास बिल्कुल भी सब गायब दिख रहा है, तो मैं बार-बार इसको सेट करता हूं लेकिन ये चला जाता है। खैर मैं इसको परमानेंट सेटिंग कर दूंगा। ये हमने ओके कर लिया है। डिस्प्ले वगैरह खैर जानना भी ठीक है, ये सब अगर गायब होता है तो हमें कुछ ना कुछ सीखने को भी मिलता है। और ये सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ से हमें इसको ऑन कर लेना चाहिए, ऑर्थो को ऑन करना है और ग्रिड को ऑफ कर देना है। एक बार आप क्या करें, इसको यहाँ पे अरेंज कर दें और यहाँ पे राइट क्लिक करके UCS icon setting, so UCS icon at origin कर दीजिए। ये हमारा ऑल सेट हो चुका है। मैं फिर से थोड़ा मेन्यू बार इंसर्ट कर लेता हूँ और व्यू में जाने के बाद ये कमा फाइल टैब और लेआउट टैब को मैं ऑन कर लेता हूँ। ये हमारा लेआउट टैब होता है, ये हमारा फाइल टैब होता है। आप यहाँ से होम पे जाइए। चलते हैं अगले ड्राइंग को हम शुरुआत से बनाएंगे। तो उसके लिए ज़रा सा हमें यूनिट चेक कर लेना चाहिए। यू एन इंटर ज़रा चेक कर लीजिए हमने एम एम में लिया है कि नहीं लिया है। तो ये ऑलरेडी हमारा मिलीमीटर में सेलेक्ट हो चुका है, तो आपको फिर से चेंजेस करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब बढ़ते हैं इस ड्राइंग की तरफ। तो ड्राइंग करने से पहले हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे जो उसकी थिकनेस है वो हम सेलेक्ट करते हैं, यानी 0.30 जो कि हम ऑलवेज यूज करते हैं, इसी को आप यूज कीजिएगा, नो प्रॉब्लम।
फिर हमें क्या करना चाहिए, यहाँ पर दो सर्कल लेना है। देखिएगा इस ड्राइंग को जरा गौर से पढ़िए, पढ़ने के बाद आप कहाँ से शुरुआत करेंगे इसके बारे में सोचिए। तो मैं इस दो सर्कल को पहले बनाऊंगा, फिर इन दोनों सर्कल को मैं कॉपी करूंगा। कितना डिस्टेंस में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 45 एंड प्लस 20, यानी टोटल कितना हो गया 65। तो इतना डिस्टेंस में मैं कॉपी करूंगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करेंगे। इसका रेडियस दिया गया है अंदर वाले का 20 और बाहर वाले का डायमीटर दिया गया है 30 का। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। आप डायरेक्ट चाहें तो यहाँ से सर्कल ले सकते हैं, सेलेक्ट कीजिए और रेडियस आप 15 ले लीजिए। रेडियस 15 का मतलब डायमीटर 30 होता है। अगर इसमें आपकी लाइन की थिकनेस नहीं दिख रही है तो आप यहाँ से लाइन वेट बटन को ऑन कीजिए तो आपका ये हो जाएगा। उसके बाद फिर से आप क्या करते हो, डायमीटर लेते हो, इसको सेलेक्ट कीजिए और इसका जो डायमीटर लिया गया है वो कितना लिया गया है, या तो फिर यहाँ पे 40 का मैं डायमीटर डाल देता हूँ, नो प्रॉब्लम। तो इसका कितना हो गया, आप डबल क्लिक करके चेक कर सकते हो। इसका डायमीटर 40 है और इसका डायमीटर हमारा कितना है, 30 है। तो ये हमारा दोनों साइड से बन के हो गया तैयार। यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो ऐसा ही आएगा। अब अगला काम हमें क्या करना है, इन दोनों सर्कल्स को हमें 65 डिस्टेंस में कॉपी करनी है। तो आप इन दोनों को सेलेक्ट कीजिए, ये है हमारा कॉपी टूल, कहीं पर भी क्लिक कर सकते हैं, इस डायरेक्शन में जाना है और 65 डाल देना है, इंटर, और एक बार और इंटर कर दीजिए। ये देख लीजिए हमारा आसानी से आ चुका है। अगर हम लोग चाहें कि बाबा डिस्टेंस सही सही आया है कि नहीं आया है, तो आप यहाँ से जाके उसको चेक कर सकते हैं। हमारा डिस्टेंस है, आप इस सेंटर पे क्लिक कीजिए, फिर आप इस सेंटर पे क्लिक कीजिए तो आपको टोटल डिस्टेंस बताएगा, दैट इज 65। और यहाँ तक लेते हो तो देख लीजिए 45 है, है ना। और फिर से अगर आप यहाँ से चेक करते हो यहाँ तक तो ये हमारा 20 है, तो जो कि सही है जैसा यहाँ पर दिया है। अब अगर आप गौर से देखिएगा तो इसका जो सेंटर दिया है वो इसके क्वाड्रेंट के बराबर ही दिख रहा है और इसकी टोटल हाइट दी गई है वो है 100 की। तो आपको यहाँ से लेना पड़ेगा और इसका डायमीटर ज़रा गौर से देखिएगा तो यहाँ पर आपको 55 का है। तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, यहाँ से मैं एक सेंटर डायमीटर सर्कल लेता हूँ, इस क्वाड्रेंट को मैं सेलेक्ट करूंगा, नीचे आऊंगा और नीचे आने के बाद कितना डालना है डिस्टेंस, 100, एंटर। और इसका जो डायमीटर पूछ रहा है तो इसका डायमीटर डालिए 55, एंटर, एंड दैट्स ऑल। ये हमारा हो गया है। एक और लेता हूं, इसको बोलते हैं पीसीडी, मतलब पिच सर्किल डायमीटर। यहां से आप ले सकते हो 38 का, तो आप यहां से सी फोर सर्कल ले सकते हो, सेंटर ले सकते हो, डी फोर डायमीटर ले सकते हो और 38 इसका डाल दीजिए।
फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए 12 डायमीटर का होल लेना है, वो भी चार। तो आपको क्या करना है, फिर से स्पेस करके सर्कल कमांड को रिपीट करना है। ये ले लिया डी फॉर डायमीटर और 12 ले लिया मैंने। अब इस सर्कल को हमें पैटर्न करना है या फिर एरे करना है, तो आपको इसको सेलेक्ट करना है। फिर आप यहाँ पे जाइए, मैंने पोलर एरे बताया है, फिर यहाँ पे सेंटर पे क्लिक कर देना है। हमें कितना चाहिए, ओनली चार चाहिए, तो आप यहाँ पे चार आइटम कर दीजिए। और हियर यू कैन सी हमने इसको पूरा कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे देखिएगा बारह का था, हमने बारह ही लिया है ना, है? यहाँ पे देख सकते हैं, है ना, ये हमारा आ चुका है। अब अगला काम, अगला काम ये है कि कई लोगों को इसमें डर लगता है कि ये क्रिएट कैसे करना है। तो मैंने आप लोगों को टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल बताया है, जो कि आपको यहां पर मिल जाएगा। You can see here tangent tangent radius, आपको यहां क्लिक करना है। ये देखिए पहला टेंजेंट, ये रहा दूसरा टेंजेंट, और इसका रेडियस कितना है 98। तो आपको पूछेगा स्पेसिफाई रेडियस, तो 98 डाल दीजिए। दैट्स ऑल, ये हो गया। एक बार फिर से दिखा देता हूं, इसको मैं इरेज करता हूं। यहां से मैंने लिया टेंजेंट टेंजेंट रेडियस, मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिर इसको सेलेक्ट किया, फिर रेडियस 98 लिया और इंटर कर दिया। ये हमारा आ चुका है। फिर देखिए यहां से भी लेना है हमें टेंजेंट टेंजेंट, इसमें रेडियस नहीं है क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन है। आपको क्या करना है, बस यहां से लाइन लेना है, शिफ्ट प्रेस करना है, राइट क्लिक करना है। ये देखिए हमारा टेंजेंट आ गया, ये रहा हमारा। फिर से शिफ्ट दबा के ही रखना है, राइट क्लिक करना है, फिर से आपको टेंजेंट ले लेना है। हियर यू कैन सी. तो इस तरह से मैंने इसको भी ले लिया है। अगला स्टेप ये रहेगा कि यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर हम दो काम कर सकते हैं, एक तो हम फिलेट भी ले सकते हैं, दूसरा हम टेंजेंट टेंजेंट रेडियस भी ले सकते हैं। चलते हैं, मैं दोनों की तरफ बताता हूं। यहां से आपको टेंजेंट टेंजेंट रेडियस लेना है। जरा गौर कीजिए, रेडियस इसका 20 है, तो आपको यहां से एक टेंजेंट, दूसरा टेंजेंट और रेडियस इसका 20 ले लेना है। इस तरह से मैंने इसको बना दिया, बाकी का आप ट्रिम कर सकते हो। दूसरा तरीका क्या है, आप यहां से फिलेट ले सकते हो। देखिए फिलेट लिया मैंने, फिर यहां से रेडियस लिया, रेडियस डालता हूं 20, इंटर, और जाने के बाद आप यहां पे सेलेक्ट कीजिए और फिर यहां पे सेलेक्ट कीजिए। इसमें यह फायदा हो गया कि हमें ट्रिम नहीं करना पड़ेगा। फिर आपको ये एक्स्ट्रा हटाना है तो आपको टी आर डबल इंटर कर देना है और इसको आप क्लिक कर दीजिए। इस तरह से मैंने इस पार्ट को पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। अब जरा सा मैं इसमें सेंटर लाइंस दिखा देता हूं ताकि ये थोड़ा सा अच्छा दिखे। एनोटेट में जाना है, यहां से सेंटर मार्क लेना है। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, फाइनली डन। उसके बाद हमें मैच प्रॉपर्टी करना है, तो यहाँ पे आप होम में जाइए और ये रहेगा मैच प्रॉपर्टी, आप इसको सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे क्लिक कीजिए। जरा गौर कीजिएगा तो आप देख सकते हैं इन सब का स्केल थोड़ा बड़ा ही दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, कोई बात नहीं, सबको आप सेलेक्ट कर दीजिए।
कंट्रोल प्लस वन कीजिए और कंट्रोल प्लस वन करने के बाद यहाँ पर आप 0.5 कर सकते हैं। अगर आपको सही लगता है इतना स्केल तो ठीक है, नहीं तो और भी छोटा आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो पॉइंट थ्री का मैं लगता है सही है, आप इसको क्लोज कर सकते हो। ये देख लीजिए हमारा आज का पहला एक्सरसाइज बनके तैयार हो चुका है, ठीक है। अब आप इसको सेव कर सकते हो, लेक्चर 11 कर देता हूं मैं, ठीक है। इस तरह से ये हो गया हमारा। मैं इसमें डायमेंशंस बिल्कुल भी नहीं दिखाने वाला हूं, क्योंकि जितने भी डायमेंशंस इसमें अप्लाई किए गए हैं वो सारे डायमेंशंस आप खुद बखुद कर सकते हो, क्योंकि हमने पिछले लेक्चर्स में इस तरह के डायमेंशंस कैसे अप्लाई करते हैं वो मैंने बताया हुआ है, ठीक है। फिर भी अगर दिक्कत आती है then make a comment to me, okay, और व्हाट्सअप में, ठीक है, मैं आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। चलते हैं अगले ड्राइंग की तरफ। अगला ड्राइंग में थोड़ा सा लोगों को लगता है परेशानी होती है, बट इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है, बिल्कुल ये आसान है if you think in the right way, okay. तो let's have a look how to create the exercise number 22। तो यहां से हम लोगों को शुरुआत करनी है। देख सकते हैं ये हमारा है डायमीटर 45, ये हमारा है 90, ठीक है। और यहाँ पर दिया हुआ है बिल्कुल भी नहीं कुछ डायमेंशन, तो ये मुझे लगता है 90 डायमीटर का ही होगा, आप इसको 90 ले लीजिए। फिर यहाँ सेंटर शिफ्ट किया गया है 22 में और इसका जो रेडियस दिया है 90 में है, ठीक है। फिर एक लाइन लिया है टेंजेंट टेंजेंट, और ये जो टेंजेंट लिया है वो अंदर वाले के साथ लिया है, बाद में यहाँ पर फिलेट किया है, ठीक है। फिर यहाँ से हमें लेना है एक 45 रेडियस का सर्कल और फिर से यहाँ से लेना है 45 रेडियस का सर्कल और बाकी का हम ट्रिम कर देंगे, ओके। तो ये हमारा प्रोसेस रहेगा। चलिए बनाते हैं इसको। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से हम क्या कर लेते हैं, बाय लेयर, और यहाँ पे जाने के बाद पॉइंट थर्टी का कर लीजिए। सबसे पहले आपको दो सर्कल की ज़रूरत है, एक का डायमीटर है 45 इंटर, दूसरे का है 90। तो यहाँ से मैंने 90 का ले लिया और 45 का भी ले लिया। ये हमारा दो सर्कल आ चुका है, यू कैन सी हियर. अभी ये बड़े वाले सर्कल को मैं यहाँ पे 178 में कॉपी करता हूँ नीचे की तरफ। इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए, ये रहा कॉपी, बेस पॉइंट, नीचे आइए, कितना है भाई 178 का है, तो आपको 178 लेना है। 178 टाइप कीजिए, इंटर कीजिए, स्पेस कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या दिया है, एक और हमें सर्कल की ज़रूरत है जिसका सेंटर जो है इस सेंटर लाइन से राइट साइड में 22 शिफ्ट है। तो हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट सर्कल ले सकते हैं, इसके सेंटर से हम शिफ्ट करेंगे, यहाँ से हमें शिफ्ट करना है 22 इंटर। तो इस सर्कल का जो सेंटर है वो उसके सेंटर से 22 राइट साइड में शिफ्ट हो चुका है। अब इसका रेडियस कितना दिया है 90, ये हो गया।
आराम से देखिएगा, बाद में हम सेंटर लाइन वगैरह ले सकते हैं। तो ये टेक्निक्स अगर आपको पता नहीं है तो आपको आना चाहिए, क्योंकि हमारा काम इससे काफ़ी आसान हो जाता है। फिर इसके क्वाड्रेंट से मुझे जाना है 45 डिस्टेंस में और फिर उसका रेडियस 45 लेना है। तो यहाँ से हमें सर्कल लेना है और यहाँ से मैं ट्रैक करता हूँ। ये रहा हमारा ट्रैक कर दिया 45 इंटर, रेडियस इसका 45 इंटर, ये देख लो आ गया। फिर आप इस क्वाड्रेंट को ट्रैक कीजिए 45 में, तो आपको फिर से स्पेस करके रिपीट करना है और यहाँ से मैंने इसको ट्रैक किया 45 इंटर, अगेन 45 इंटर। ये देख लो कितना कमाल का था ये हमारा हो गया है। अब आगे का काम कर लेते हैं, ज़रा सा गौर कीजिएगा, यहाँ से टेंजेंट टेंजेंट में लिया गया है तो मैं लाइन ले लेता हूँ, शिफ्ट बटन को प्रेस करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, टेंजेंट लेता हूँ। ये देखिए हमारा टेंजेंट आ गया। फिर राइट क्लिक करके टेंजेंट लीजिए, ये रहा हमारा, स्पेस कर सकते हो। एक और काम हमें करना है, यहाँ से यहाँ तक टेंजेंट में लेना है, तो आपको अगेन एक लाइन और लेनी है, शिफ्ट दबाना है, राइट क्लिक करना है, टेंजेंट इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर राइट क्लिक करके टेंजेंट यहाँ पे इसको सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो कि 32 का रेडियस दिया गया है, उसको हम बाद में लेंगे, पहले हमें ट्रिम करना चाहिए, ठीक है। तो टी आर डबल इंटर कर देता हूँ, ये सब जो है हटा दीजिए ताकि हमारा काम थोड़ा सा नीट एंड क्लीन लगे। ओके, अब ज़रा गौर कीजिएगा कि यहाँ पे देखिएगा हमारा है ना, तो 32 दिया गया है, तो आपको फिलेट लेना चाहिए। ये हमारा फिलेट टूल, रेडियस 32 इंटर, और यहाँ से सेलेक्ट कीजिए इसको और फिर इसको, तो इस तरह से हमारा 32 का रेडियस भी आ चुका है। अब चलते हैं सेंटर मार्क की तरफ, तो यहाँ से हमें नॉर्मल ले लेना है बाय डिफॉल्ट, और यहाँ से आप येलो कलर ले लीजिए, फिर एनोटेट में जाइए, फिर यहाँ से सेंटर मार्क कीजिए। एक तो यहाँ पर सेंटर मार्क है, एक यहाँ सेंटर मार्क है, ठीक है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर भी दिखा सकते हैं, बट इसकी ज़्यादा ज़रूरत हमें नहीं लग रही। आप एक यहाँ पर भी ले सकते हैं to show the shifting of centres. Okay, आप चाहें तो इसको भी दिखा सकते हैं और इसको भी दिखा सकते हैं। इससे होता यह है कि परफेक्टली जब आप डायमेंशंस अप्लाई करते हो तो वो अच्छे से समझ में आता है। तो आप इसको क्या करें, डिलीट कर दें और इस लाइन को पकड़ के थोड़ा सा मैं इसको खींच सकता हूँ। ओके, यहाँ तक ले सकते हो। हियर यू कैन सी पूरी तरह से परफेक्टली हमारा बैठ चुका है। अब क्या है, यहाँ पे डायमेंशन ही तो डालना है, आप वो आसानी से कर सकते हो। तो ये मैं नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि बिल्कुल भी सिंपल है, तो आप ये कर सकते हो, ठीक है। ये हमारे रहे दो पार्ट, ठीक है। आप इसको ज़रा सा मूव कर सकते हो, जिधर रखना चाहें रख दीजिए। कंट्रोल एस प्रेस करके आप इसको सेव कर दीजिए, ठीक है।
बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ। अगले पार्ट में है हमारा ये सिंपल से दो और ऑब्जेक्ट्स जो कि बिल्कुल भी आसान है। यहाँ पर हमें चार चार सर्कल लेना है। ये ले लेता हूँ मैं 20 का, ये ले लिया मैंने 38 का। दो सर्कल तो पहले ले लो डायमीटर में, है ना। होम में जाइए, ये रहेगा सेंटर डायमीटर, या I am sorry, यहाँ से हमें बाय लेयर करना है और इधर से पॉइंट थर्टी का लेना है, ठीक है, इसको मत भूलिएगा। तो यहाँ पे कितना दिया गया है, 20 एंड 38। यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे डायमीटर 20 और यहाँ से फिर से 38 ले लेना है। ये हो गया हमारा पहला। अब यहाँ से देखिएगा 75 का है। अच्छा, मैं एक और लॉजिक बताना चाहता हूँ। सपोज मैं इन दोनों को ही सेलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ। सेलेक्ट किया, कॉपी किया, इधर बेस पॉइंट लो और नीचे डाल दो 75, इंटर इंटर। अभी अगर इसके डायमेंशन मुझे चेंज करने हैं तो कर सकता हूँ क्या? डेफिनेटली हम लोग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे 64 करना है और 34 करना है। आप यहाँ से डबल क्लिक कीजिए, ये देख लो इसका डायमीटर आ गया 64, एंटर कर दीजिए, इसका सेंटर चेंज नहीं होगा। फिर यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए, इसका डायमीटर 34 कर दीजिए, नो प्रॉब्लम। एक बार अगर भरोसा नहीं है तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, सेंटर टू सेंटर मेजर करके देख सकते हैं कि बाबा आपने सही लिया है कि नहीं लिया है। ओके, अब चलते हैं यहाँ पर देखो आप फिलेट भी डाल सकते हो। कितने का फिलेट है? 64 का फिलेट है। तो आप यहाँ से फिलेट लीजिए, रेडियस लीजिए 64 इंटर, और यहाँ से हमें मल्टीपल कर लेना है क्योंकि इस साइड भी करना और इस साइड भी करना है, ठीक है। सेलेक्ट कर सकते हैं ऐसे और फिर यहाँ से ऐसे कर सकते हैं। That's all about this part है। बिल्कुल आसान था, इसमें कोई लॉजिक की बात नहीं है, है ना। आप यहाँ से फिर से क्या करें, बाय लेयर में जाएं और यहाँ से सेंटर ले लें। ये दिखा दीजिएगा, अच्छ-, अच्छी प्रैक्टिस है, इसको मत भूलिएगा। डायमेंशंस वगैरह मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप ये खुद कर सकते हो, ठीक है। ओके, बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ। अगले पार्ट में भी वैसा ही कुछ लेना है, बिल्कुल आसान है, ठीक है। और यहाँ से पॉइंट थर्टी ले लेता हूँ। अभी देखिए यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को, दो सर्कल लेना है। पहले तो हम क्या करेंगे, डायमीटर देखिए 24, फिर डायमीटर 70, दो सर्कल ले लेता हूँ। आप यहाँ से सेलेक्ट कीजिए, सेंटर 24 लेना है तो आपको 24 ले लेना चाहिए। ये रहा 24 इंटर, और दूसरा सर्कल हमारा स्पेस करके सेंटर, और ये रेडियस वाइज आता है, आपको यहाँ से डायमीटर करना है 70 कर देता हूँ, ठीक है।
बाद में देखिएगा यहाँ से मुझे एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेना होगा ताकि ये सब हम अच्छे से कर सकें। लाइन लेता हूँ, यहाँ से मैंने ऐसा किया, आप चाहें तो इधर से ऐसा कर दीजिए। ओके, अब बात करते हैं और ये देखिए इसका यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस दिया गया है 50 और ऊपर लिया गया है 6 का। तो हमें क्या करना है, एक और वर्टिकल लाइन लेना पड़ेगा। ऑफसेट लूंगा 50 इंटर, इसको सेलेक्ट कीजिए, ऐसा लीजिए। फिर इसको आप 10 में ले सकते हो, फिर ऊपर जो है वो 6 में ले सकते हो। ये हमारे सारे ऑफसेट्स हो चुके हैं, ज़रा गौर कीजिएगा। तो इस सेंटर से हमें क्या करना है, एक 45 रेडियस का सर्कल लेना है। सी फोर सर्कल, ये रहेगा वो पॉइंट और 45 इसका रेडियस है। दूसरा काम हमें क्या करना है, नीचे से लेना है 25 रेडियस का सी फोर सर्कल, ये रहेगा वो पॉइंट जहां से हमें लेना है। याद रखिएगा इंटरसेक्शन से लेना है 25 इंटर। Here you can see हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया है। आप अगर चाहें तो रखो, नहीं तो आप ट्रिम भी कर सकते हो, इसकी कोई ज़रूरत फिलहाल तो नहीं है, है ना। अब टी आर डबल स्पेस, आप इसको हटाइए, इसको हटाइए, इन सब को हटा दीजिए, नो इशू, इसको भी हटा दीजिए और यहाँ से मैं इन, इन दोनों को भी इरेज कर देता हूँ। देखिए गौर से, अब यहाँ पर हमें 50 रेडियस का एक सर्कल डाल देना है। तो यहाँ से आपको फिलेट लेना है, रेडियस और 50 इंटर कर देते हैं। यहाँ से आपको सेलेक्ट करना, फिर यहाँ पे सेलेक्ट करना। Here we can see we have completed this drawing, बिल्कुल परफेक्ट है। और फिर से हमें क्या करना है, सेंटर्स अप्लाई कर देना है। ओके, बाय लेयर में जाता हूँ, ये लिए एनोटेट सेंटर मार्क और ये here we have this one, this one, okay and this one. इसकी ज़रूरत नहीं है लेकिन है ना, इसको डिलीट कर देते हैं हम लोग। And that's all about this drawing. Okay, थोड़ा बहुत कम करना चाहते हो इसके लेंथ वगैरह तो हम कर, कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि हम नहीं कर सकते। सो आराम से यहाँ से जितना बड़ा आपको लगता है उतना बड़ा आप रखिए, नहीं तो मत रखिए, ठीक है, आपकी मर्जी है। लेकिन ये सब सेंटर मार्किंग के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि डायमेंशंस वगैरह फिर दिक्कत आती है हमें डालने में। ओके, तो ये दिखाना हमारे लिए कंपलसरी है। आई बात समझ में। Here we have created all the four tutorials, you can see here. यहाँ से मैं इसको ड्रैग करके यहाँ रख देता हूँ, यहाँ पे ड्रैग करके यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है, आपकी मर्जी है।
आगे बढ़ा जाए क्या? चलिए ये दोनों और कवर कर लेते हैं। ओके चलते हैं, आ, हम लोग इसी के साथ में अगला और चार भी बना ही देते हैं। चलो फिर नो प्रॉब्लम, क्या है ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। चलते हैं एक्सरसाइज 27 की तरफ, है ना, बढ़ते हैं आगे। अब देखिए इसको हम कैसे बनाएंगे। सो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक स्क्वायर लेनी है 24 बाई 24 का। आप यहाँ से होम में जाइए, फिर यहाँ से आपको क्या करना है, बाय लेयर, और फिर यहाँ से आप कर दीजिए 0.30 mm। रेक्टेंगल ले लीजिए, यहाँ पे क्लिक कीजिए 24 टैब 24 इंटर, इससे आप एक रेक्टेंगल ले सकते हैं। अगला स्टेप ये है, हमें एक सर्कल लेना है जिसका डायमीटर 80 का है। C for circle centre, D for diameter 80 enter. इस तरह से मैंने सर्कल ले लिया, स्क्वायर ले लिया। अब अगला काम देखिए, यहां पर भी हमें जो है दो सर्कल की जरूरत पड़ेगी और डिस्टेंस दिया हुआ है 115 का। तो आप यहां से क्या कर सकते हैं, रेडियस 20 का है और डायमीटर 20 का है। No problem, C for circle, आप इस सेंटर को ट्रैक कीजिए, 115 लेंथ डालिए और इंटर कीजिए। इसका रेडियस 20 ले लेते हैं, स्पेस करके फिर से सर्कल को रिपीट करते हैं, सेंटर ले लिया, फिर से डी फॉर डायमीटर और 20 ले लिया। तो इस तरह से मैंने दोनों सर्कल भी ले लिया है। अगला स्टेप क्या है, टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल लेना है। यहाँ पर हम फिलेट डालेंगे, यहाँ पर फिलेट नहीं बैठेगा, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ से टेंजेंट टेंजेंट रेडियस ले लेना है। एक रहा ये टेंजेंट, दूसरा ये टेंजेंट, ओके। और हमारा रेडियस कितना है, तो आप जरा गौर कीजिएगा, ये हमारा रेडियस 100 दिया हुआ है, तो आपको यहाँ पे 100 डालना चाहिए, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे टेंजेंट टेंजेंट रेडियस लेता हूँ तो, तो भी चलेगा, नहीं तो आप फिलेट लेंगे तो थोड़ा और आसान हो जाएगा। 38 का है, आप यहाँ से ले सकते हो फिलेट, ये रहेगा रेडियस, ये रहेगा 38 इंटर, और आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। टी आर डबल इंटर, इसको हटा दीजिए और यहाँ से आप क्या कर सकते हो, इसको ट्रिम कर सकते हो, ठीक है। ये हमारा ट्रिम हो गया। Here you can see we have completed this part as well. Okay, let's apply the, है ना, ओके, then यहाँ से एनोटेट एंड यहाँ से सेंटर मार्क कर देता हूँ। ये हो गया और ये हो गया, आपकी मर्जी है, आप दोनों को चाहें तो टच कर सकते हैं, है ना, जहाँ जैसा दिया हुआ है यहाँ पे वैसा आप कर सकते हैं, नो इश्यू। यहाँ से आप इसको बढ़ाइए ज़रा सा, यहाँ तक कर दीजिए टच, ओके, आपकी मर्जी। स्केल वगैरह कंट्रोल वन प्रेस करके हम लोग कर सकते हैं चेंज। ये पार्ट हो गया हमारा अंडर टू मिनट्स। ज़रा सोचिए इसके बारे में, यहाँ पर हमें एक सर्कल लेना है जिसका डायमीटर है 65 का, ठीक है। सी फॉर सर्कल, सेंटर ये ऐसा आ रहा है क्यों? क्योंकि हमने इसको सेलेक्ट किया हुआ है येलो कलर में, तो आप इसको बाय लेयर कर सकते हैं और यहाँ से इसको मैं पॉइंट थर्टी का ले लेता हूँ, ठीक है। सी फॉर सर्कल लीजिए, सेंटर लीजिए, डी फॉर डायमीटर लीजिए, 65 डायमीटर वैल्यू डालिए, ओके। अब देखिए यहाँ पर मुझे एक और सर्कल लेना है, वो भी 145 नीचे, जिसका रेडियस दिया गया है 12 का। तो आप क्या कर सकते हैं, सी फॉर सर्कल, इसके सेंटर को हम ट्रैक करेंगे इस तरह से और 145 वैल्यू डालेंगे, एंटर, और इसका रेडियस दिया गया है 12 का। लाइन ले लेता हूँ यहाँ से पकड़ के मैंने सीधा इधर, फिर से मैंने लाइन ले लिया ऐसा। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर फिलेट अप्लाई करने वाले हैं जिसका रेडियस 65 का है। आप यहाँ से फिलेट ले सकते हो, रेडियस ले सकते हो 65 इंटर, और यहाँ से मल्टीपल कर सकते हो। फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए और इसको सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। फिर आप टी आर डबल इंटर करके आप इसको ट्रिम कर दीजिए। आई बात समझ में? ये हो गया हमारा। दूसरा यहाँ पर है एक हेक्सागन लेना है जिसका एक साइड 20 का दिया हुआ है, तो इसको हम कैसे लेते हैं, यहाँ पर देखिएगा आपको पॉलीगन मिलेगा। पॉलीगन में जाने के बाद आपको पूछेगा इंटर नंबर ऑफ साइड्स, तो हमें कितना चाहिए, 6 चाहिए। 6 लीजिए और इंटर कीजिए। फिर आपको क्या बोल रहा है, स्पेसिफाई सेंटर पॉइंट, तो ये हमारा सेंटर पॉइंट रहेगा। अब which type of polygon we need, we need inscribed in circle, यहाँ पे क्लिक कीजिए और साइड का लेंथ कितना दिया है 20, तो आपको भी 20 डालना है। आई बात समझ में? अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपने एक साइड का लेंथ 20 लिया है कि नहीं लिया है। ये देख लीजिए आपका 20 आ चुका है। बट इस पॉलीगन का ओरिएंटेशन देखिएगा थोड़ा ऊपर में है, तो आप इसको रोटेट कर सकते हैं। ये हमने पिछले लेक्चर में बताया हुआ है। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, रोटेट में जाइए, ये हमारा बेस पॉइंट है और ऊपर जाके क्लिक कर दीजिए, यहाँ से हमारा ये रोटेशन हो जाता है। आई बात समझ में? That's all about this drawing. ठीक है, बिल्कुल आसान है, है ना। अब बाद में हम क्या कर सकते हैं, इसको बाय लेयर लीजिए, फिर यहाँ से सेंटर, अ, कलर ले लेते हैं और सेंटर मार्क लीजिए, इसको और इसको दोनों को सेलेक्ट कीजिए। And here we can see, आप यहाँ से पकड़ के यहाँ तक कर सकते हो, ठीक है। डायमेंशंस आप लोग दिखा सकते हो, इसलिए I am not going to show all the dimensions, है ना। आप दिखाइए और आगे बढ़िए, ठीक है। फिर से हम यहाँ पे बाय लेयर में जाएँगे और यहाँ से आपको 0 पॉइंट किधर गया भैया, 0.30 का ले लेता हूँ। बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ। ये दो पार्ट हमारे और बन चुके हैं। इन दोनों एक्सरसाइजेज को ज़रा गौर से देखिएगा क्योंकि हम लोगों को कई बार इन सब में दिक्कत आती है, ठीक है। इसमें कैसे क्रिएट करना है, इसमें कैसे क्रिएट करना है, सो बिल्कुल आसान है। चलते हैं हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ने से पहले ज़रा सा मैं बता दूं कि यहाँ पर आपको मिलेगा एक ये सर्कल जो है, इसका रेडियस नहीं दिया हुआ है, तो हम इसका क्या करेंगे, अपने हिसाब से 20 रेडियस कंसीडर करने वाले हैं, ठीक है।
चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से मैं 20 रेडियस, फिर 45 रेडियस, फिर 64 रेडियस, फिर 80 रेडियस, है ना, इस तरह से मैं तीन चार सर्कल ले लेता हूँ, ठीक है। सी फोर सर्कल लेता हूँ, सेंटर 20 इंटर, फिर स्पेस करके रिपीट करना है, फिर से सेंटर डालना है, 45 डालना है, इंटर, फिर से स्पेस करना है, सेंटर लेना है, 64 डालना है, इंटर, फिर से क्या है हमारा भाई 64 के बाद क्या है 80 का है, तो आप 80 का भी ले सकते हैं। सेंटर लिया और यहाँ से हमें 80 कर देना है। हियर वी, वी हैव, ये सारे हो गए। यहाँ पे जाने के बाद हम लोगों को अपना स्टाइल बदलना पड़ेगा। ज़रा गौर कीजिएगा इस ड्राइंग में, इस ड्राइंग में ज़रा सा गौर कीजिएगा कि ये जो 16 का जो डायमेंशन दिया गया है वो इसका रेडियस है। You know आप इसका रेडियस जो है, है ना, यहाँ से यहाँ तक का है 16 का, तो यहाँ से यहाँ तक भी 16 का होगा, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, 80 वाले आर्क में से 16 कॉपी करना है और फिर 80 वाले रेडियस में से 28 जो है हमें कॉपी करना है या फिर ऑफसेट करना है, ठीक है। तो आप कर सकते हो उसको, देखिएगा ये हमारा 80 वाला है ना, अभी मैं क्या करने जा रहा हूं, ऑफसेट। फिर आपको क्या करना है, 16 का ऑफसेट लेना है और इंटर करना है। सेलेक्ट कीजिए, बाहर क्लिक कीजिए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए और बाहर क्लिक कीजिए 28 में। Here we have created all the things. Now vertical lines लेना जरूरी है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन भी लेना जरूरी है। अब हमें क्या करना है, 30 डिग्री में इसको रोटेट करना है, 30 डिग्री में इसको रोटेट करना है। तो हमें क्या करना है, वर्टिकल लाइन को सेलेक्ट करना है, रोटेट, ये लिया बेस पॉइंट, कॉपी करना जरूरी है और 30 डिग्री मैंने डाल दिया, तो ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज आ गया। अब इसको सेलेक्ट कीजिए, यहां से रोटेट कीजिए, ये रहेगा बेस पॉइंट और माइनस, सॉरी यहाँ पे कॉपी करना जरूरी है, अब माइनस में 30 डाल दीजिए, तो ये हमारा क्लॉकवाइज हो जाएगा। और इस तरह से करने के बाद हमें यहाँ पर 16 रेडियस का सर्कल लेना है और एक 28 रेडियस का भी सर्कल लेना है। तो सी फोर सर्कल, ये है हमारा इंटरसेक्शन, 16 रेडियस ले लीजिए, स्पेस कीजिए, फिर यहां से आपको जाना है 28 का एक और ले लीजिए। आई बात समझ में? अब मैं इसको सेलेक्ट करता हूं, मिरर में जाता हूं, first point of mirror line, second point of mirror line, यहां से नो कर दीजिए। इतना हो गया। उसके बाद हमें इन दोनों सर्कल को सेलेक्ट करना है, फिर से मिरर में जाना है, फिर से first point of mirror line, second point of mirror line and no कर दीजिए। इस तरह से हमने अपना काम कर लिया है, वो भी आसानी से। तो चलते हैं, जो जो चाहिए उसको रखेंगे, जो जो नहीं चाहिए उसको हम ट्रिम कर देंगे। तो टी आर डबल इंटर कर दीजिए, यहां से पकड़ के मैंने इतना गायब कर दिया, फिर इतना गायब कर दिया, फिर इसको भी गायब कर दिया, फिर इसको भी गायब कर दिया।
अब बाकी का यहाँ पे रह गया, तो आप इसको भी ठीक कर सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं। आराम से काम कीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, हम लोगों को एक ही बार सीखना है, ठीक है। आपको हर तरह से आज़ादी दी जाती है। अगर आप ऑनलाइन कोर्स परचेज किए हैं और उसमें देख रहे हैं तो भी आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, हमारे एक्सपर्ट्स आपकी डाउट को क्लियर करेंगे, या तो मुझसे भी आप बात कर सकते हैं। मैंने अपना पर्सनल नंबर वेबसाइट में दे रखा है, ठीक है, ताकि हमारे स्टूडेंट्स को किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं आए, ठीक है। हम्म? अब इतना हमने कर लिया है। अब ज़रा देखिएगा, यहाँ पर हमने आर फॉर रेडियस लिया है टेन का, तो यहाँ पे हमें फिलेट लेना है, रेडियस लेना है टेन एंटर, और यहाँ पे है मल्टीपल, ठीक है। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट कीजिए, और उसी तरह से मैं चारों जगहों पर कर सकता हूँ। Here you can see. बाकी का क्या करना है, अगर आप इसको रखते हैं तो दिक्कत आएगी थोड़ी सी। हम क्या कर लेते हैं, फिर अपना हम सेंटर वाला अप्लाई कर देते हैं ताकि हमारा काम बड़ा ही स्मूथ लगे। एनोटेट में जाके आप यहाँ सेंटर मार्क कर दीजिए। हियर यू कैन सी, हो गया काम हमारा। अब हमें क्या करना है, M A for match property, और इसको सेलेक्ट करके इसमें और इसमें अप्लाई कर देना है, इसमें भी अप्लाई कर देना है और इसमें भी अप्लाई कर देना है, तो आपका काम थोड़ा अच्छा लगेगा। टी आर डबल स्पेस हो गया। यहाँ से भी हम इसको ट्रिम कर देते हैं, ई फॉर इरेज कर दीजिए। Here we have created this part completely. Okay, I hope ये पार्ट्स आपको समझ में आए होंगे, ठीक है। ये देख लो, डायमेंशंस मैं नहीं दिखाने वाला, डायमेंशंस आप लोग कर लेना, बिल्कुल आसान है, है ना, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। ये देख लो, चार तीन सात हो गया। और आखिरी कर लेते हैं आज के लेक्चर के लिए। यहाँ से मैं बाय लेयर में जाता हूँ, ये रहेगा मेरा पॉइंट थर्टी का। ज़रा गौर कीजिएगा इस ड्राइंग में, इस ड्राइंग में हमें क्या-क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें डायमेंशंस कैलकुलेट करने हैं। ये हमारा ऊपर से नीचे तक दिया गया है 45 का, और यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा तो ये कैलकुलेट करना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे 60 और ये हमारा 25, कितना हो गया 85। 85 माइनस फोर्टी फाइव बचा कितना यहाँ से 40 का, ठीक है। तो आप कर सकते हो, पहले तो लेना है 45, 30, 40 का लेना है। पॉली लाइन ले लेते हैं, यहाँ से मैंने 45 लिया, इंटर किया, फिर इधर जाना है 30 इंटर, फिर इधर जाना है 45, सॉरी 40 इंटर, और इधर कितना जाना है भाई, तो ये देखिए 55 प्लस 25, तो टोटल कितना हो जाएगा 80 का हो जाएगा। 80 लिया और इंटर किया, here you have, और इसके बराबर में जाके इसको क्लोज कर देता हूं, और यहां से मैंने इसको क्लोज कर दिया, या तो फिर आप यहां पे भी क्लिक, क्लिक करके क्लोज कर सकते हो। Here we have created the closed, closed profile.
Now we have to apply some fillets of 15 radius. Here you can see 15, 15, 15. यहाँ पे 25 का है और ऊपर ये जो रहेगा वो 60 का रहेगा डिफॉल्ट, क्योंकि यहाँ पर हाइट जो है 60 का दिया हुआ है। तो आप यहाँ से फिलेट लीजिए, रेडियस लीजिए, 15 इंटर कीजिए और मल्टीपल कीजिए, ठीक है, क्योंकि हमें एक से ज़्यादा बार लेना है ना, इसलिए मैंने मल्टीपल ले लिया और इस तरह से मैंने ले लिया। अभी इसको चेंज करना है तो आप फिर से रेडियस में जाइए, 25 इंटर, फिर आप इसको सेलेक्ट और इसको सेलेक्ट, फिर आपको इधर 60 लेना है तो फिर से आपको रेडियस में जाना है, 60 इंटर, यहाँ से सेलेक्ट कीजिए, फिर यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। Here you can see completed this drawing. Okay, अब अगला काम यहाँ पे डायमीटर दिया है 15 का, तो आप यहाँ से क्या कीजिए, सी फोर सर्कल, ये रहेगा centre, D four diameter, 15 enter. और अगला काम क्या है, यहाँ पे कोई भी डायमीटर नहीं दिया है तो आपको क्या करना है, यहाँ से थोड़ा सा सोचना है। इसका रेडियस 15, इसका डायमीटर 15, इसका रेडियस 25, तो इसका डायमीटर भी 25 का ले लीजिए, ठीक है। सी फोर सर्कल, यहाँ से आप सेंटर, डी फोर डायमीटर और 25 ले सकते हैं। Here we have created this drawing also and, uh, let's show the center lines, है ना, uh, which is very very much important. Here we have created, yeah, I'm not going to show the dimensions because we have already discussed all types of dimensions in our earlier lectures, okay? So जितने भी प्रीवियस लेक्चर्स में बताए गए हैं वो सारे अगर आपने अच्छे से देखे हैं तो आपको डायमेंशंस लेने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अगर दिक्कत आ रही है तो इसका मतलब ये है कि आपने पिछले लेक्चर्स को अच्छे से नहीं देखा है। आई बात समझ में? तो खर्चा करके दिए हो, है ना, तो उसका फायदा उठाइए, ठीक है, पूरा पैसा वसूल कीजिए, ठीक है, किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं आएगी, I promise, ठीक है। ये हमारे रहे आज के टोटल ड्राइंग्स। आज हमने 8 असाइनमेंट्स किए हैं। I hope ये सारे असाइनमेंट्स आपके लिए आसान रहा होगा और आप लोगों को भी क्या करना चाहिए, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है। चलिए मैं जरा सा बॉर्डर लाइन ऐड कर लेता हूँ, बी फोर बॉर्डर ले लेता हूँ, ओके कर दिया, ओके कर दिया। और यहाँ से मैं लाइन टाइप सेलेक्ट कर लेता हूँ बॉर्डर टू, और यहाँ से मैं रेक्टेंगल ले लेता हूँ। हियर वी हैव, ठीक है। ज़रा सा मैं इसका स्केल बड़ा कर देता हूँ, सेलेक्ट करके कंट्रोल 1 प्रेस कीजिए, यहाँ से आप 5 गुना 10 गुना बड़ा कर दीजिए और यहाँ से आपको ऑफसेट ले लेना है। तो इधर से आप बड़ा छोटा कर सकते हैं, 10 का मैंने ऑफसेट ले लिया। कंट्रोल 0 प्रेस करके आप फुल स्क्रीन कर सकते हैं, जेड फॉर जूम कीजिए, है ना, और यहाँ से आपको क्या करना है, इतना एरिया सेलेक्ट कर लेना है तो आपके सामने आ जाएगा। हियर वी हैव क्रिएटेड, कितना से कितना दूर तक हमने बना दिया जी। आज का जो असाइनमेंट है वो हमें कितना कर दिया है, ठीक है। कंट्रोल 0 फिर से प्रेस करता हूँ, हमने क्या कर दिया है, थर्टी तक ले लिया है। हमने शुरुआत कहाँ से किया था, एक्सरसाइज 19 से 30 तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे टाइप करना है हम लोगों को, तो हम ले सकते हैं यहाँ से थोड़ा सा बाय लेयर कर देता हूँ और एक्सरसाइज है ना, यहाँ से E X nineteen to thirty, control A से सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर मैं ज़रा सा दस का आसपास ले लेता हूँ, बाहर क्लिक कर सकते हैं और बड़ा कर देता हूँ ज़रा सा, मैं चालीस पचास का ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे हो गए हैं आज का टोटल काम, ठीक है। आई होप ये सारे एक्सरसाइजेज आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। मैंने डायमेंशंस नहीं दिखाया है, लेकिन आप लोग ज़रूर दिखाइएगा, आप लोगों के लिए अच्छा प्रैक्टिस रहेगा।